आज मैं आपको बता रहा हूं कि YT Studio को YT Studio को बार बार open करने से क्या होता है। मैं आज आपको पूरा डिटेल में समझा रहा हूं। बहुत सारे लोग हैं जो नए हैं, बार बार अपना YT Studio open करते हैं और देखते हैं कि कितना व्यूज आया, कितने लाइक मिले, कौन कमेंट किया है, है ना, कितने सब्सक्राइबर हुए, या फिर कितनी मेरी अर्निंग होती है, हो रही है या हुई है, है ना। रोज सवेरे या दिन भर में 20 बार, 50 बार, 40 बार, कोई 5 बार, कोई कभी नहीं open करता है, है ना। बहुत सारे प्रॉब्लम है। मैं आज आपको बता रहा हूं कि YT Studio को बार बार open करने से क्या होता है, उससे फायदा होता है या नुकसान होता है, है ना। तो मैं मोबाइल वाला यूट्यूबर, ध्यान रखिएगा, मोबाइल वाला यूट्यूबर, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप लोग मोबाइल से ही यूट्यूब चलाते हैं और बहुत सारे, मैं भी मोबाइल से ही यूट्यूब open किया हूं और मोबाइल से ही काम कर रहा हूं और मेरे पास कई चैनल है, मैंने आपको बताया भी है, और सब लाख, दो लाख, पांच लाख सब्सक्राइबर हैं। ईमानदारी से बिल्कुल सच्चाई जानकारी मैं आपको आज दे रहा हूं, ठीक है। तो चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मोबाइल वाले यूट्यूबर को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक अवश्य कीजिएगा और कमेंट में आप बताइएगा कि क्या जो मैं कह रहा हूं आप भी ऐसा महसूस करते हैं या नहीं करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, कमेंट करते हैं उससे भी आपको फायदा होता है, मैंने आपको बताया है। आप ना मेरे को या किसी को भी कमेंट करेंगे ना तो आप उस बंदे के, अगर वो बंदा वायरल है, मतलब मतलब कि ट्रेंड में जा रहा है या फिर उसका ज़्यादा चैनल चल रहा है, मतलब ग्रो कर रहा है, तो आप यदि उसको लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, तो उस बंदे के सिस्टम में आप भी जाते हैं, ऐसा मैं मानता हूं, ठीक है। किसी भी बड़े यूट्यूबर को, मैं ये नहीं कहता कि मुझे अगर लगता है कि मैं भी कामयाब हूं या फिर आगे बढ़ रहा हूं तो आप मुझे भी लाइक कर सकते हैं। और मेन बात मैं आपको समझाता हूं कि YT Studio को बार बार open करने से होता क्या है। देखिए, मैं शुरू शुरू में ये बात मुझे पता नहीं था, हो सकता है आपको भी पता नहीं होगा। हम क्या करते हैं, वीडियोज को अपलोड करते हैं, अपलोड करते हैं और जाते हैं फिर YT Studio में, वहाँ पे जा करके अनलिस्टेड करके अपलोड करते हैं और जाते हैं उसमें और जा करके वहाँ पब्लिक करते हैं, YT Studio में जा करके पब्लिक करते हैं। और बहुत सारे यूट्यूबर लोग भी बताते हैं, हालांकि मैं भी ऐसे पहले करता था और अभी भी करता हूँ, लेकिन ध्यान दीजिएगा, अब मैं क्या करता हूँ, मैं अपने पहले बता देता हूँ कि अब भी मैं क्या करता हूँ कि पहले Y T, sorry, YT Studio को open करता हूँ, अपने वीडियोज को पब्लिक कर देता हूँ और उसको मैं काट देता हूँ, पब्लिक करने के बाद काट देता हूँ। ध्यान दीजिएगा, मतलब कि जैसे मेरा वीडियोज जो है अनलिस्टेड से पब्लिक हुआ तो कुछ समय के लिए, जैसे 10 सेकंड 15 सेकंड में हो जाता है, वो घूम करके मतलब ट्रिक लग जाता है, हाँ हो गया। उसके बाद से मैं उसको काट देता हूँ, न कि उसको रिफ्रेश कर करके चेक करता हूँ।
बहुत सारे यूट्यूबर हैं, वो क्या करते हैं, छोटे यूट्यूबर होते हैं, उनको पता तो होता नहीं है। अब बुरा मत मानेगा, छोटे यूट्यूबर का मेरा मतलब है कि जो अभी नया नया किया है या फिर अभी ग्रो नहीं कर पा रहा है, उसको पता नहीं होता, ये बात उसको पता नहीं होता है। और वो क्या करता है कि वीडियो अपलोड करता है, उसको पब्लिक करता है, उसको टच करता है और फिर देखता है, एक मिनट के बाद देखता है कितना व्यूज, फिर दस मिनट बाद देखता है, फिर YT Studio को ओपन करके कि कितना व्यूज आया, कितने लाइक मिले, फिर आधा घंटा के बाद उसको चेक करता है। क्योंकि ऐसा देखो, हम लोग के ना अंदर पेशेंस नहीं, बेचैनी होती है कि भाई हमने एक वीडियो डाला है, अब उस वीडियो को कितने लोगों ने देखा, एक घंटा हो गया, उसको चेक करेगा, एक घंटे में मतलब पाँच पाँच मिनट में बाहर आएगा, फिर जाएगा, बाहर आएगा, फिर जाएगा। मेरा मानना है, अब इस बात को देखो, कड़वा है लेकिन सत्य है, आप इससे एग्री करते हो कि नहीं करते हो आप मुझे बताइएगा। बार बार आप YT Studio को जब ओपन करते हो, मैंने ऐसे देखा है, मैं अपनी चैनल के बारे में बात कर रहा हूँ, आप ये अदरवाइज मत लेना कि वो तो कुछ और कहता है, वो कुछ और कहता है, बड़े बड़े यूट्यूबर ऐसे कहते हैं, मैं जो बता रहा हूँ उसको सुनिएगा, कड़वा है। बार बार अगर आप चेक करते हैं खोल खोल करके, तो उससे आपका व्यू जो है वो डाउन होता है, समझ रहे हैं। जब बार बार उसको आप, आप ओपन करेंगे, फिर बंद करेंगे, फिर ओपन करेंगे, फिर देखेंगे नहीं हुआ, फिर आप इसको बंद करेंगे, तो आपका जो ग्राफ, हरा वाला जो ग्राफ होता है ना, वो ऊपर की तरफ जो तीर का निशान जाता है, अगर आप बार बार उसको कर रहे हैं, है ना, तो वो नीचे की तरफ आना शुरू हो जाएगा। यानी कि आप उसमें लिखा रहता है कि नौवें नंबर पे चल रहा है, आठवें नंबर पे चल रहा है, सातवें नंबर पे चल रहा है, ऐसा लिखता है, और ग्राफ जो है वो सफ़ेद कलर का हो जाएगा, हरा नहीं रहेगा, सफ़ेद हो जाएगा, नीचे की तरफ उसका वो हो जाएगा, और तीर नीचे की तरफ जाना शुरू हो जाएगा। इससे ये मतलब डिफाइन होता है कि आपने वीडियोज आपने जैसा ही बनाया है, बढ़िया बनाया है या खूब बढ़िया बनाया है, लेकिन वो यूट्यूब रिकमेंड नहीं कर रहा है, उसको सपोर्ट नहीं कर रहा है, है ना, उसका ग्राफ नीचे जा रहा है। इसका मतलब ये होता है। अब ये क्यों होता है, ध्यान से सुनिए, ये क्यों होता है। मैं, मेरा, मेरा मानना है, देखो मैं भगवान तो नहीं हूँ और ना ही मैं ये कहूँगा कि मुझे सब कुछ पता है, लेकिन मैं अपने चैनल्स पे महसूस किया हूँ कि मैं जब भी ऐसा काम करता था पहले, या फिर अब तो मैं नहीं करता हूँ क्योंकि मैं अब जान चुका हूँ, उसको मैं बार बार नहीं देखता हूँ। मैंने एक बार उसको अपलोड कर दिया, पब्लिक कर दिया, वाई उसमें YT Studio में जा करके उसको पब्लिक करता हूँ। ऐसा नहीं कि अपलोड करते वक्त ही मैं आ, भले क्रोम ब्राउजर से कर रहा हूँ या फिर यूट्यूब के ऐप से कर रहा हूँ, उस समय मैं पब्लिक नहीं करता हूँ। मैं कभी भी जा करके अनलिस्टेड करता हूँ अपलोड, उसके बाद से जा करके YT Studio में जाकर उसको पब्लिक करता हूँ। और पब्लिक करने के बाद मैं बार बार उसको एक एक मिनट, पाँच पाँच मिनट, आधा आधा घंटा भी मैं नहीं देखता हूँ। एक बार कर दिया, जैसा भी कर दिया कर दिया, उसके बाद से पाँच घंटा, कम से कम तीन घंटा, चार घंटा के मतलब बाद ही मैं देखता हूँ उसको। मैं बार बार वो मैं बता रहा हूँ ना, उससे नुकसान होता है, मैंने महसूस किया यार। इस बात को आप मानो या न मानो, कौन क्या कहता है मुझे नहीं मालूम, मैं अपनी बात आपको बता रहा हूँ।
है ना। बहुत सारे लोग हैं मेरे खिलाफ इस बात को लेकर के ना वीडियो बनाना शुरू कर देंगे कि भाई मोबाइल वाला यूट्यूबर तो ऐसा कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि उसको बार बार ओपन नहीं करना चाहिए। लेकिन मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि ऐसा मैंने महसूस किया है कि जिस भी वीडियोज को मैं 10 मिनट के बाद, 15 मिनट के बाद या फिर रिफ्रेश कर करके उसको देखता हूँ तो उसका ग्राफ जो है वो ऊपर की तरफ नहीं जाता है, वो नीचे की तरफ आना शुरू हो जाता है। ठीक है, ये देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। मैं वैसे मैं पाँच सात साल से काम कर रहा हूँ, 2018 से मैं काम कर रहा हूँ। उससे पहले मैं सीखता था, लेकिन 2018 से मैं कंटिन्यू हूँ यूट्यूब पे। अब अब ये मत बैकग्राउंड वैकग्राउंड देख करके ये मत अंदाज़ा लगाना कि भाई अब इतना ही अब ग्रो हो ये सब हो तो फिर ये हालत क्यों है आपकी। ये ऊपर का मैं कमरा है, यहाँ पे बैठ करके थोड़ा सा मतलब मज़ा आता है, है ना। चाचू बना करके पीते हैं, रहते हैं कभी कभी, ठीक है। मैं छत पे हूँ, ठीक है। ऊपर देखिए मैं सीट भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख रहे हैं, ये यहाँ पे सबसे टॉप वाले घर पे है। तो ध्यान दीजिए मैं जो बता रहा हूँ, इतने सालों के अनुभव के हिसाब से बता रहा हूँ कि यूट्यूब को आप अपलोड कर रहे हो, ठीक है, अपलोड जब तक वो हो रहा है पूरा अपलोड होने दो। अपलोड होने के बाद आप उसका जो प्रोसेसिंग होता है हंड्रेड परसेंट तक वो होने हो जाने दीजिए। फिर वो लिखता है कि एच डी वर्जन में कन्वर्ट हो रहा है, वो भी होने हो जाने दीजिए। और जितने देर का आपका वीडियोज है, जैसे मान लो आपने पाँच मिनट का एक वीडियोज बनाया है, पाँच मिनट का, और पाँच मिनट का वीडियो आपने बनाया है, अपलोड हो गया है, पब्लिक आपने कर दिया है, तो YT Studio को बार बार ओपन ना कीजिए। आप एक काम कीजिएगा, उससे फ़ायदा होगा। आप यूट्यूब का जो ऐप है उस ऐप में जा करके कोई भी वीडियोज, कोई भी वीडियोज मतलब देखते रहिएगा। कहने का मतलब कि नेट बंद कर, लोड हो गया तो बहुत लोग क्या करते हैं, नेट बंद करके चले जाते हैं छोड़ के। ये गलती मत कीजिएगा। आप कोई भी वीडियोज देखते रहिएगा, मतलब यूट्यूब का नेट ऑन रखिएगा। यूट्यूब को लगना चाहिए कि आपके जीमेल आईडी से कुछ मतलब काम हो रहा है, ऑन है, आप ऑफलाइन है, ऑनलाइन है। ये ना मैटर करता है यार, आप मानो या ना मानो, मैं कैसे आपको समझाऊं। किसी मतलब पाँच मिनट का वीडियो है ना, तो किसी वीडियो को, कोई भी वीडियो जो आपको अच्छा लगे या फिर कुछ भी देख रहे हैं, गाना गुना, मतलब चलाइए उसको, बंद करके रख मत दीजिए। रख देंगे तो फिर वो नेट बंद हो गया, और नेट बंद हो गया तो फिर वो मतलब ऑफ ही लाइन है ना। अब अब देखो ये चलता कैसे है, यूट्यूब में चलता है नेट से। अगर आपके मोबाइल में नेट ऑन नहीं रहेगा तो क्या यूट्यूब चलेगा? नहीं चलेगा। इंस्टाग्राम चल जाएगा, फेसबुक चल जाएगा, उसमें वीडियो वीडियो चल जाता है, लेकिन यूट्यूब तो बिल्कुल ही नहीं चलेगा अगर उसमें नेट नहीं रहा तो। ये बहुत महत्वपूर्ण बातें आपको बता रहा हूँ, आप मानो या ना मानो, मर्जी आपकी है। देखो यार मुझे कोई लालच नहीं है, आप मेरी मेरे को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, ना करो, वो आपके हाथ में है। अगर आपको मेरी बातों से सहमत है, लगता है कि मैं YT Studio बार बार खोल रहा हूँ उससे मेरा नुकसान होता है, मेरा भी व्यूज नीचे जाता है, अगर आपको लगता है तो कमेंट जरूर कीजिएगा, बाकियों को भी बताइएगा तो वो गलती ऐसा ना करें, ठीक है। अब मेरे खिलाफ जिसको वीडियो बनाना है वो बनाए, भाई क्या कर सकते हैं, मैं अपना ओपिनियन आपको बता रहा हूँ।
अब बाकी आपकी मर्जी, ठीक है। और हाँ, मैं एक चीज़ बार बार कहता हूँ कि यदि आपको ऐसा माइक खरीदना है, ये मोबाइल खरीदना है जिससे मैं यूज करता हूँ, जिससे मैं वीडियोस बनाता हूँ, ठीक है, ये सारा कुछ लिंक मैं दे दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन में, जा करके परचेज कर लीजिएगा। अगर आपको यूट्यूबर बनना है तो ये सब आपको खरीदना ज़रूरी है, नहीं खरीदेंगे फिर कुछ होने वाला नहीं है। ऐसे देखो मोबाइल फ़ोन में ना ये होता है माइक, ये काम नहीं करता यार, सीधी बात है, उसमें बैकग्राउंड का ये सब नॉइज आता है, वो मज़ा नहीं देता है। छोटा सा एक माइक खरीद लो, एक मोबाइल बढ़िया से खरीद लो, मैं जो यूज करता हूँ उसका मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप खरीद लेना यार, ठीक है। और बाकी क्या समझो, बाकी तो आप लोग खुद ही समझदार हैं। तो चलिए मैं मिलता हूँ फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुश से बात करिए, जय हिंद।